प्रदेश के मुख्यमंत्री अशोग घहलोत के द्वारा बजट सत्र में आमजन के हितार्त की गई घोशना अब मुर्त रूप लेने लगी है मुख्यमंत्री अशोग घहलोत में महिलाओ का खास ध्यान रखते हुए उन्हें रोडवेट की सभी बसों में आधे किराई पर यात्रा कराने की घोशना की थी के बाद, शुकरवार से महिलाओं के लिए रोडवेज बसों में आधे किराये पर यात्रा की शुरुवात की गई, जिसके तहट शुकरवार को ब्यावर रोडवेज परिसर में महिला यात्रियों की भारी भीर नदर आई. महिलाए अपने गंतवे की और जाने के लिए ब्यावा रोडवेज बस स्टेंड पर इसर में पहुचे था टिकेट विंडो से जब अजमीर जाने है तो टिकेट लिया तो बुकिंग क्लर्क ने उनसे 70 रुपे के स्थान पर टोल मिला कर मातर 40 रुपे हे लिए जिससे महिला के चहरों पर खुशी जलक उठी जब booking clerk ने उन्हें जानकारी देते हुए बताया कि आज से महिलाओ के लिए रोडवेज बस में सफर करने के लिए किराये में सरकार त्वारा 50% के छूट दी गई है जिस पर महिलाओ ने मुख्यमंत्री अशोग हलोत का आभार प्रकट किया आपको बता दे कि पुरो में महिलाओ त्वाया रोडवेज बस में सफर करने पर 35% किराया देना पड़ता था जोसे कारण अचमेर की और महिलाओ को रोडवेज बस में यात्रा करने के दुरान उन्हें स्टार लाइन की बस में 50 रुपे तथा एक्सप्रेस बस में 45 रुपे का किराया देना पड़ता था गोशना की अमल में आने के बाद महिलाओ को स्टार लाइन में 45 एवं एक्सप्रेस बस में 38 रुपे किराया देने की होंगे